हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Study Home पर। डियर स्टूडेंट्स, class 8 के मैथ के इस वीडियो में आज हम सॉल्व करेंगे रैखिक समीकरण के ज्यामिति संबंधी प्रश्नों को। तो आइए शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक से। प्रश्न नंबर एक है कि एक त्रिभुज के दो कोणों में अनुपात पाँच अनुपात चार है। यदि उनमें से एक कोण दूसरे कोण से दस अंश अधिक है तो उसके कोण ज्ञात कीजिए। हमको उसके कोण बताने हैं कि त्रिभुज के तीनों कोण क्या क्या हैं, जबकि दो कोणों का अनुपात पाँच अनुपात चार है। और ये भी हमें कंडीशन दी हुई है कि उसके दोनों कोणों में अंतर दस अंश का है जो हमें दिए हुए हैं। तो हम मान सकते हैं कि माना माना दो कोण जो हमको दिए हुए हैं वो हम मान सकते हैं कि पाँच एक्स और चार एक्स हैं, ये दोनों हमें दिए हुए हैं। और ये भी हमें दिया हुआ है कि उनमें से एक कोण दूसरे कोण से दस अंश अधिक है, यानी कि ऑब्वियसली जो पाँच एक्स है वो होगा चार एक्स से दस अधिक, यानी चार एक्स में हम दस जोड़ेंगे तो उसके बराबर हो जाएगा ये। अब हम पाँच एक्स यानी एक्स वाले पदों को एक साथ लाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच एक्स में से चार एक्स घटेंगे, एक्स बचेगा केवल, तो एक्स बराबर इस तरह से आ जाएगा दस। और जो दोनों कोण हमको दिए हुए हैं तो दिए हुए जो दोनों कोण हैं, दिए हुए कोण क्या हो जाएंगे हमारे, वो हो जाएंगे हम हमारे पास है पाँच एक्स और चार एक्स, तो पाँच एक्स का मतलब हो गया पाँच इंटू दस बराबर पचास, और चार एक्स का मतलब हो गया चार इंटू दस, तो ये हो जाएगा चार दम चालीस। एक कोण हो गया पचास और एक कोण हो गया चालीस। तो तीसरा कोण हम प्राप्त कर सकते हैं। हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है, तीनों कोणों का योग वो होता है एक सौ अस्सी अंश, एक सौ अस्सी। तो जब हमें दो कोण दिए हुए हैं पचास प्लस चालीस, तो ये दोनों कोण हो जाएंगे नब्बे अंश के। तो बाकी एक सौ अस्सी को पूरा करने के लिए तीसरा कोण क्या बचेगा, तीसरा कोण होगा इस हिसाब से एक सौ अस्सी में से हम नब्बे को घटा देंगे, तो इस तरह से नब्बे का, तो हमारा एक कोण ये हो गया नब्बे अंश और दो कोण ये आ चुके हैं पचास और चालीस अंश। तो इस तरह से हम रैखिक समीकरण से ज्यामिति संबंधी प्रश्नों को हल कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो दो कोटिपूरक कोण इस तरह से हैं कि इस प्रकार से हैं कि एक कोण दूसरे कोण से तीन बट्टे पाँच से दस अंश अधिक है तो कोणों को ज्ञात कीजिए। तो कोटिपूरक कोण, जैसे कि हम जानते हैं कि कोटिपूरक कोण क्या होते हैं, कोटिपूरक कोण होते हैं जिन दो दो कोणों का योग नब्बे अंश होता है। और साथ ही हम बता दें आपको कि इसके साथ ही संपूरक कोण वो होते हैं जिनका दोनों कोणों का योग 180 अंश होता है। तो माना माना एक कोण हमने मान लिया एक्स अंश है और दूसरा कोण क्या है, दूसरे कोण के तीन बट्टे पांच गुने से दस अंश अधिक है, यानी दूसरा कोण जो है वो है तीन बट्टे पांच एक्स प्लस दस। अब एक ये कोण और दूसरा ये कोण, दोनों को जोड़ने पर नब्बे अंश आना चाहिए, क्योंकि कोटिपूरक कोणों की यही पहचान है कि कोटिपूरक कोणों का योग नब्बे अंश होता है। तो हम इस तरह से एक्स दस को इधर भेज देंगे, इधर ले आएंगे ट्रांसफर करके, तो यहाँ बचेगा एक्स प्लस तीन बट्टे पाँच एक्स बराबर नब्बे माइनस दस, और यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे हम, इसके नीचे ये रख सकते हैं और इसे यहाँ पे अब सॉल्व करेंगे हम, तो क्या आएगा, पाँच इनका एलसीएम आ जाएगा नीचे, पाँच एलसीएम आ गया तो ऊपर हो जाएगा पाँच एक्स प्लस और यहाँ पर हो जाएगा तीन एक्स, और इधर यहाँ पे नब्बे में से दस घटेगा तो अस्सी बचेगा। तो इस तरह से पाँच और तीन आठ एक्स और बट्टे पाँच बराबर अस्सी, तो आठ एक्स बराबर हो जाएगा अस्सी गुणा पाँच, आठ पंजे चालीस, या फिर हम कह सकते हैं एक्स का मान निकालेंगे तो चार सौ बट्टे पाँच आ जाएगा, और सॉरी चार सौ बट्टे आठ आ जाएगा, आठ क्योंकि आठ है उसके साथ, तो आठ में से आठ पंच चालीस, यानी एक्स का मान आया हमारा पचास। तो ऑब्वियसली दूसरे कोण का मान हो गया, एक कोण हो गया हमारा पचास अंश का, तो दूसरा कोण हो गया, दूसरा कोण हो जाएगा चालीस अंश का, क्योंकि पचास प्लस चालीस दोनों हो जाएंगे नब्बे अंश। तो इस तरह से हम रैखिक समीकरण के द्वारा इस तरह के सवालों को आसानी से हल कर सकते हैं। तो आइए लेते हैं अगला सवाल।
अगला है किसी त्रिभुज के, त्रिभुज एबीसी के सभी कोणों को ज्ञात कीजिए। यदि कोण ए बराबर एक्स अंश है, कोण बी बराबर तीन एक्स है और कोण सी बराबर है वाई, और वाई इस तरह से दिया हुआ है कि तीन वाई माइनस पाँच एक्स बराबर तीस। तो यानी कि हमें ये एक समीकरण दिया हुआ है, हम इसका यूज कर सकते हैं इस समीकरण को हल करने में। पहली बात तो हमको दी हुई है कि उसके तीनों कोण जो है, कोण ए बराबर एक्स अंश दिया हुआ है, कोण बी बराबर तीन एक्स दिया हुआ है और सी बराबर दिया हुआ है वाई। तो हम इससे भी समीकरण बना सकते हैं, क्योंकि हम पहले समीकरण बनाएंगे कि कोण त्रिभुज, त्रिभुज के कोणों का योगफल क्या होता है, ये 180 अंश होता है, चाहे वो किसी भी प्रकार का त्रिभुज हो। तो हम यहाँ पे कोणों को जोड़ देंगे, कोण ए, कोण बी, कोण सी बराबर 180 अंश, और कोण ए है हमारे पास यहाँ पे एक्स, एक्स अंश, बी है हमारे पास तीन एक्स और सी है हमारे पास वाई। तो ये तीनों मिलके 180 अंश हो जाएंगे, और तीन एक्स और एक एक्स ये हो जाएगा चार एक्स प्लस वाई बराबर 180 अंश। और ये हो गया हमारे पास एक समीकरण, और दूसरा समीकरण हमें दिया हुआ है ऑलरेडी थ्री वाई माइनस पाँच एक्स बराबर तीस। तो हम क्या कर सकते हैं, हम एलिमिनेशन मेथड से इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन से गुणा करने पर इसमें तीन से गुणा कर लेंगे हम इस समीकरण में, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चार तिया बारह, पूरे में तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, चार तिया बारह एक्स प्लस तीन वाई और अठारह तिया चौवन, पाँच सौ चालीस डिग्री। तो हम ऊपर वाले समीकरण के जो है, ये दूसरा समीकरण था हमारा, दूसरे समीकरण को इसमें से तीसरा जो समीकरण आया है इसमें से घटाने के लिए, और घटाने के लिए क्या करना होगा, इसके चिन्ह माइनस मतलब इसके चिन्ह बदल देंगे हम। तो माइनस तीन वाई से तीन वाई कट गया, और बारह में से बारह और पाँच, ये हुआ हमारा सत्रह एक्स बराबर, और यहाँ ये घट जाएगा, यहाँ पाँच सौ चालीस में से तीस घट जाएगा तो बचेगा पाँच सौ तीस। तो सत्रह एक्स बराबर आ गया हमारे पास, सत्रह एक्स बराबर पाँच सौ तीस।
अब x का मान जब हम निकालेंगे तो 530 बट्टे सत्रह सत्रह इसके नीचे आएगा सत्रह, सॉरी 510 आएगा ये, 510 आएगा यहाँ पे, क्योंकि 540 में से 30 घटेंगे 510 बचेगा। 510 बट्टे सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, तीन बार कटेगा, यानी कि टोटली 30 बार कटेगा। X बराबर आ जाएगा 30 अंश। तो ए कोण जो हो गया वो हमें दिया हुआ था कि x अंश के बराबर है, यानी ए कोण हो गया हमारा 30 अंश। एक चीज तो ये हो गई। बी कोण जो है, बी कोण कितना हो जाएगा, बी कोण हो जाएगा हमारा तीन एक्स, तीन एक्स यानी एक्स की जगह पे तीस रख देंगे तो तीस तिया नब्बे हो गया। अब हम कोणों के टोटल से भी तीसरा कोण निकाल सकते हैं, कोण सी। कोण सी क्या हो जाएगा, 180 में से हम ए प्लस बी को घटा देंगे, यानी क्योंकि टोटल 180 अंश होता है तो 180 में से ए प्लस बी यानी कि ए आया हमारा 30 और ये आया 90, तो 30 प्लस 90 ये हो गया 120, 120 180 में से घटेगा तो ये बचेगा हमारा सी बराबर 60 अंश। ये सी कोण हो गया, ये हमारा बी कोण हो गया। तो इस तरह से ये तीनों कोण हमने ज्ञात किए। तो गाइज इस तरह से हम रैखिक समीकरणों का यूज करके इजीली सवालों को हल कर सकते हैं। गाइज हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही हमारा चैनल Study Home सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।